अपनी शादी को आप अभी होने देना नहीं चाहते क्योंकि आपके कुछ रीजन्स है एक रीजन ये हो सकता है कि आप किसी से बहुत प्यार करते हैं इसलिए जब तक वो आपसे शादी नहीं करेगा जब तक वो शादी के लिए रेडी नहीं है तो आप भी शादी नहीं करें दोस्तों, दूसरा आपके उपर घर की कुछ जिम्मेवारिया हैं, घर परिवार के कुछ ऐसे फ़र्झ हैं जिसको निभाना आप सबसे पहले समस्ते हैं, जिसको आप सबसे पहले importance देते हैं तीसरा दोस्तों अगर आपके साथ कुछ ऐसी अनहोनी हुई है जिसके कारण आपका विश्वास ही उठ चुका है शादी से तो आज आपको बिल्कुल भी चिंतित होनी की अशक्ता नहीं है आज अगर आप हमारे इस YouTube चैनल लव एस्ट्रोजी देव दर्शन पर आहीं चुके हैं यह जानने के लिए कि शादी तोड़ने के टोटके क्या हैं तो आपको बिल्कुल भी निराशा नहीं होगी आप हमारे आज के YouTube चैनल के इस वीडियो को आनता तक जरूर देखें और जाने शादी तोड़ने के चमतकारी टोटके दोस्तों आपको क्या करना है हम बताते हैं एक लाल कलर की पोटली लेनी है उस लाल कलर की पोटली में आपने कुछ सामगरी को डाल कर अपने घर के किसी ऐसे एक कांट स्थान पर रखना होगा जहां पर आप किसी को इसका पता ना लग सके किसी के इस पर हाथ ना लग सके दोस्तों इस पोटली के अंदर हम आपको बताते हैं क्या आपने सामगरी रखनी है दोस्तों आपने इस पोटली के अंदर थोड़े से चावल थोड़े से आपने गेहूं के दाने को बात कर इस पो को अपने सर यानि अपने मस्तिक्ष से तीन बर्स पर्ष कुराने और किसी चलते वे पानी में आपने बहा देना है जैसी है आप ये टोटका करते हैं अपने हाथों से और जो आपने पोटली अपने घर के किसी काम स्थान पर बांद कर रखी है उसे सोमार के दिन वहां से उठ किसी चुराहे के बीच बीच रखने के बाद उस पर सरसो का तेल छिड़का दे और उसके पास चोमुखी आठे का दीपक जिलाएं याद रखी कि ये टोटके करते ही आप अपने शादी को हमेशा के लिए ब्रेक कर ला सकते हैं जब तक आप नहीं चाहेंगे तब तक आपक करना शेयर करना ना भूलें दोस्तो जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ दोस्तों अगर आपकी कोई क्वेशा है तो आप हमारे सक्रीं पर दिए गेर नमबर पर कॉल कर हमारे गुरुजी से संपरक कर सकते हैं और अपनी क्वेशा को क्लीर पर सकते हैं धन्यावाद झाल वे उस अ JUST वजब झालाव करता हुझ झालापे जब झालावा करहा है।